हेलो एवरीवन, नेक्स्ट जो लेक्चर है वो हम करेंगे Product Hierarchy पे, ठीक है। इससे पहले ऑलरेडी हम प्रोडक्ट मैनेजमेंट डिस्कस कर चुके हैं और एक प्रोडक्ट मैनेजर का क्या रोल रहेगा हम वो भी डिस्कस कर चुके हैं। तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो आप वहाँ जाके देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और ये हम marketing management से कर रहे हैं जिसमें हम फोर पीस डिस्कस करने वाले हैं। तो हम अभी प्रोडक्ट के साथ शुरू कर रहे हैं, ठीक है। पर ऑलरेडी मैं टारगेटिंग, Positioning और सेगमेंटेशन पे ऑलरेडी वीडियोस अपलोड कर चुकी हूँ, तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लीज़ उनको देख लें, उस उनसे आपको और क्लियर हो जाएगा। तो हम अभी प्रोडक्ट के बारे में पढ़ रहे हैं तो हम शुरू करते हैं। पर उससे पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें और प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बहुत मोटिवेशन मिलता है वीडियोस क्रिएट करने के लिए। और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस करें ताकि कोई भी नई वीडियो आए तो आप उस आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए, ठीक है। सो देखो Product Hierarchy क्या है। और हाँ, जो मैं ये लेक्चर करा रही हूँ ये द एक साइट है द इन एक्टोन, द इन एक्टोन, ठीक है। और फिर से रिपीट कर रही हूँ, द इन एक्टॉन। तो यहाँ से आप देख सकते हैं। वैसे मैं लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, पर फिर भी अगर आप मैं नहीं डाल पाऊँ या फिर आपको नहीं मिल रहा है तो आप द इन एक्टॉन पे जाके सर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो Product Hierarchy क्या होता है, क्लासिफिकेशन होता है प्रोडक्ट का, उसके एसेंशियल कंपोनेंट्स में क्लासीफाई करना उसको, ठीक है। देखो ये ये अनअवॉइडेबल है कि प्रोडक्ट इज़ रिलेटेड और कनेक्टेड टू अनदर, ठीक है। So hierarchy of product stretch करती है basic fundamental needs to specific item, ठीक है। पहले आता है कि बेसिक फंडामेंटल नीड क्या है। देखो नीड क्या होती है कि एक कैटेगरी ले लेते हैं हम कि मान जैसे इसमें एग्जाम्पल अलग अलग दिए हुए हैं, पर मैं एक एक पर्टिकुलर एग्जाम्पल भी दिया हुआ है उसके थ्रू ही चलते हैं। तो इसने एक एग्जाम्पल दिया है कि आपकी नीड है हेल्थ केयर, ठीक है। हेल्थ केयर में सो उसके बाद उसकी क्लास है, उसके बाद उसकी टाइप है जो हम डिस्कस करेंगे अभी। पर अभी यहाँ पे क्या आता है कि hierarchy ऑफ, मतलब इसने क्या बोला है कि प्रोडक्ट स्ट्रेच कहाँ से होता है, मतलब कैसे शुरू होती है कि आपकी पहले बेसिक नीड क्या है, ठीक है। अब बेसिक नीड से मतलब बेसिक नीड हेल्थ केयर हो गया, अब हेल्थ केयर में भी कौन सी क्लास है और फिर एक पर्टिकुलर नीड पे पहुँचना कि किस चीज़ की ज़रूरत है, ठीक है। तो वो सारा क्या है hierarchy पे आता है, ठीक है। सो Product Hierarchy क्या है, better understood by viewing the business as a whole as opposed to looking at a specific product. तो इसको हम क्या देखते हैं, एज ए पूरा बिजनेस ही देखते हैं, ना कि ये कि हम एक स्पेसिफिक प्रोडक्ट पे काम कर रहे हैं। So product hierarchy is usually mentioned in the same sentence with the product classification and therefore can be viewed as a, तो हम इसको एक एज ए प्रोडक्ट क्लासिफिकेशन भी बोल सकते हैं, ठीक है। सो देखो यहाँ पे Product Hierarchy का एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया हुआ है। देखो फैमिली की नीड क्या आती है, हेल्थ केयर, ठीक है। फिर प्रोडक्ट फैमिली, मतलब अब हेल्थ केयर में किसकी आ, कौन से प्रोडक्ट की नीड थी, ओरल हाइजीन की, उसमें भी एक क्लास है। ओरल हाइजीन में भी क्या रहेगा आपका, माउथ वॉश कैटेगरी है। तो आपने एक प्रोडक्ट लाइन क्या बना दिया, ओरिजिनल जो लिस्ट्रीन हमारा माउथ वॉश आता है, ठीक है। उसके बाद प्रोडक्ट टाइप हमारा क्या होगा, एंटी कैविटी ओरिजिनल लिस्ट्रीन। और उसके बाद आइटम की हमने हंड्रेड एम एल में बनाया, टू हंड्रेड एम एल में बनाया, थाउजेंड में बनाया, जैसे टाइप्स हो जाएंगे उसके, ठीक है। सो एक ये Product Hierarchy है जहाँ से आपको समझ में आया होगा कि देखो पहले हमारी बेसिक नीड होती है, फिर बेसिक नीड से चलते चलते हम एक पर्टिकुलर नीड पर पहुँच जाते हैं कि हमारी बेसिक नीड क्या आती है, हेल्थ केयर।
और हम पहुँचते पहुँचते कहाँ पे पहुँच गए, एंटी कैविटी ओरिजिनल लिस्ट्रीन पे, ठीक है, hundred M L anti cavity original Listerine पे, that is the particular need, ठीक है। सो एक लेवल के थ्रू चलता है ये, तो हम उसमें देखते हैं कि क्या है। Product hierarchy divided into several level which are best understood using example, कि कौन कौन से एग्जाम्पल हैं। फर्स्ट आता है प्रोडक्ट नीड, वही जो हमने देखा अभी कि आपके प्रोडक्ट की नीड क्या है, वही प्राइमरी रीज़न है कि आपका प्रोडक्ट मार्केट में आएगा, है ना। आपको नीड ही नहीं होगी तो प्रोडक्ट कैसे आएगा मार्केट में। For example motor wheeler exist because people have to and want to travel, क्योंकि लोग क्या चाहते हैं, देखो मोटर व्हीकल इसलिए ही है ना क्योंकि लोगों को क्या है ट्रैवल करना है, वो जाना चाहते हैं, तो ये कोर प्रोडक्ट नीड है, जैसे कि टोयोटा व्हीकल्स, ठीक है। प्रोडक्ट फैमिली क्या है कि जो कोर नीड है वो satisfied by a product is the focus. This means the attention should be on the individual market but rather the entire business market. So product family में क्या होगा कि अब आपने बेसिक नीड तो बता दिया आपकी, पर जो कोर नीड uh, वो क्या है यहाँ पे फोकस रहेगा कि कौन से उसमें, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर ट्रैवलिंग एक कोर नीड है तो ये हम कैसे सेटिस्फाई कर सकते हैं, प्लेन से या ट्रेन से या शिप से। सो एक पर्टिकुलर केस में प्रोडक्ट फैमिली ट्रैवल है और uh, अगर प्रोडक्ट आपका ट्रैवल है तो फॉर टोयोटा प्रोडक्ट फैमिली क्या है, व्हीकल्स है, ठीक है। सो प्रोडक्ट क्लास क्या आता है, अब उसको भी हम डिवाइड करते हैं। देखो जैसे हमने ऊपर भी किया था, नीड क्या थी हमारी हेल्थ केयर, और फिर प्रोडक्ट फैमिली क्या थी ओरल हाइजीन। अब आता है क्लास। सो क्लास क्या होता है, occurs when categories are drawn from the same company. It is similar to the product family, only that product class does not go outside the company unlike product family, ठीक है। Personal computer constitute an institute, और जैसे कि यहाँ पे इसने एग्जांपल बदल दिया। प्रोडक्ट क्लास क्या होता है कि जब हम और कैटेगरीज लेते हैं सेम कंपनी से, जैसे कि इस हमने प्रोडक्ट क्लास क्या लिया, ओरल हाइजीन थी तो हमने क्या ले लिया, माउथ वॉश कैटेगरी ले लिया, ठीक है। सो यहाँ पे इसने अब दूसरा एग्जाम्पल चेंज कर लिया, पर्सनल कंप्यूटर पे आ गया, ठीक है। सो प्रोडक्ट लाइन क्या रहेगी, अब वो जितने भी आपके प्रोडक्ट क्लास में होंगे, जैसे कि ऊपर क्या था कि माउथ वॉश कैटेगरी थी तो उसमें जितने भी आपके मतलब उससे रिलेटेड होंगे वो सारे किस में आ जाएंगे, प्रोडक्ट लाइन में, ठीक है। सो प्रोडक्ट लाइन क्या है, consist of entire group of products included in class of products, जो कि क्लास ऑफ प्रोडक्ट्स में होगी, और ये प्रोडक्ट एक दूसरे से रिलेटेड होंगे क्योंकि ये कंपेरेबल फंक्शन परफॉर्म करेंगे और सेम ग्रुप ऑफ कस्टमर इसको खरीदेगा और ये एक ही सर्टेन प्राइस रेंज के अंदर आएंगे, ठीक है। सो एग्जांपल जैसे ऊपर हमने कंप्यूटर ले लिया था कि अगर प्रोडक्ट क्लास कंप्यूटर है तो यहाँ पे प्रोडक्ट लाइन क्या हो जाएगी, लैपटॉप। पर हमने वहाँ पे देखा था कि अगर आपकी product class mouth wash category है तो आपकी प्रोडक्ट लाइन क्या हो जाएगी कि आपको क्या बनाना है, लिस्ट्रीन बनाना है, ठीक है। उसके बाद आता है product type. This refers to the various products within a product line. For example under जैसे Hyundai का आई ट्वेंटी प्रोडक्ट लाइन है तो उसमें प्रोडक्ट कैसे होंगे, आई ट्वेंटी अस्ताना, स्पोर्ट्स, मैग्ना, ठीक है। सो ये उसके क्या हो गए, टाइप हो गए। जैसे अब हमने यहाँ पे लिस्ट्रीन की बात की है तो क्या हो जाएगा, hundred M L, two hundred M L ऐसे।
नेक्स्ट आता है प्रोडक्ट यूनिट। ये क्या है, एक स्टॉक कीपिंग यूनिट है, एस के यू, इसको हम एस के यू से भी वो करते हैं। और डिस्क्रीट आइटम है within a product type of brand, मतलब वो क्या होगा, कैसे डिस्टिंग्विश कर सकता है उसको, साइज़, प्राइस और, और किसी भी बेस पे, मतलब कि आपके पास कितना स्टॉक है, ठीक है। So and product become individual product unit if it is independent and no other product type is dependent on it. So product unit क्या है कि अगर प्रोडक्ट इंडिविजुअल प्रोडक्ट यूनिट रहेगा अगर वो इंडिपेंडेंट है और कोई भी प्रोडक्ट उसके ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, ठीक है। तो आई होप आपको Product Hierarchy समझ में आया होगा। बहुत सिंपल है, इस एग्जांपल के थ्रू ये एग्जांपल आप बना के आ सकते हो। देखो एग्जाम में लिखने का भी एक तरीका होता है कि अगर आपने डायग्राम बना दिया तो लोग वहाँ से मतलब जो आपका एग्जाम चेक करने वाला होगा वो ईजिली समझ जाएगा कि इसको बेसिक तो पता है, ठीक है। तो वो शायद आपका आगे का भी चेक ना करे कि तो मतलब मेन है जितने आप डायग्राम ड्रॉ करके आओ या फिर जितना आप डायग्राम के थ्रू रिप्रेजेंट कर सको, ट्रस्ट मी बहुत बेनिफिट होता है। एक तो आपकी शीट भी भरेगी और ऊपर से एग्जामिनर के पास इतना टाइम नहीं होता कि वो हमेशा चेक करे कि क्या चल रहा है, तो ये हो जाएगा, ठीक है। So need family health care, product family oral hygiene, product category क्या है माउथ वॉश कैटेगरी, लाइन क्या है लिस्ट्रिन माउथ वॉश, प्रोडक्ट टाइप क्या है एंटी कैविटी ओरिजिनल लिस्ट्रिन और आइटम क्या है hundred M L anti cavity original Listerine, ठीक है।